पिछले दो महिनों से अश्विन की ट्रेडिंग को लेकर लगातार सवाल उठ रहे थे लेकिन पंजाब की टीम ने अपनी आधिकारिक प्रेस रिलीज में बहुत सारे सवालों के जवाब दे दिये और आज इस वीडियो में आपको यह बताऊँगा क्या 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 बयान दी है पंजाब की टीम ने और क्या यह ट्रेडिंग होगी अश्विन की या फिर यह कैंसल होने वाली है तो बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो है एंड तक जरूर देखिए और दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना है सिर्फ इस वीडियो को लाइक करना है तो यहां कहीं नीचे के साथ जुड़े थे तब इनकी ट्विटर पर इन्होंने यह लिखा था कि वो टीम इंडिया तमिल नाडू और पंजाब की तरफ से खेलते हैं लेकिन दो दिन पहले उन्होंने पंजाब का नाम जब हटाया तो दो दिन से यह कयास ललाये जा रहे थे कि भाई अब तो क्ल है सबसे पहली चीज उन्होंने बोली कि इनका कोच क्लियर हो गया मतलब की अनिल कुमले के कोच होंगे साथ ही इनके असिस्टेंट कोच इनके जॉट्वेली हो गया यह लोग जौन्टी रोट्स के पीछे गया है और आगे जाकर उनके साथ जुड़ सकते हैं जुड़े नह इसना हिस्तेदारी छोड़ रहे थे पंजाब की टीम को छोड़ रहे थे अभी तक उन्होंने हिस्तेदारी छोड़ी नहीं वह एक साल और कंटिन्यू करेंगे और उन्होंने बयान दे दिया है कि अश्विन को वह रिलीज नहीं करेंगे पंजाब रिलीज नहीं करेंगी अश समझ नहीं आ रहा कि किसकी मानू क्योंकि यह वह इतना हिंदू है यह वह सारे अखबार है जो लगबग दू महीने देड़ महीने पहले गांगुली का बयान छापे थे इसमें गांगुली ने यह कहा था कि भाई लास्ट स्टेज में हमारी ट्रेडिंग है और बस आई रहा है कि तरफ खेलेंगे मतलब अब यहां से आप ही बताओ ना किसकी तरफ खेलेंगे क्योंकि मुझे तो अब यहां से 1% सेंट परसेंट भी समझ नहीं आ रहा है कि आश्विन किस टीम में जाकर खेलेंगे और इन लोगों ने पूरी ट्रेडिंग को मजाग बना कर रखा और मेर दिमाग जो है और सिर जो है वो चक्रा चुका है इस मसले के बाद क्योंकि मुझे नहीं लगता कि मैं आगे जाकर इस मसले पर अश्विन के ऊपर और वीडियो बना पाऊंगा क्योंकि भाई अगर ऐसी रोज खबर पल्टेंगी तो भाई कोई क्रेडबिलेटी बसती नहीं है ना अब थोड़े दिन पहले यह सिगनेचर वाली कॉंट्रोवर्सी हो गई थी यह लोग सिगनेचर नहीं कर रहे थे तो मेरे साब से जो हुआ होगा क्योंकि नैसवाडिया ने बयान दिया हिंदू में छपा है तो जो हुआ होगा कि पंजाब या तो राजी हो गई होग कुछ भी एस्थिति क्लियर नहीं है क्योंकि अभी दिल्ली का बयान आना बागी है तो वही मुझे तो समझ नहीं आ रहा रहा शायाद मेरे साब से आपको समझ में आ रहा होगा तो कमेंट बोक्स नीचे वही आप बताइए क्या होने वाला है क्या यह बयान जरुक्शक थी कमेंट जरूर कीजिए इस वीडियो लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करका बैल आइकन को जरूर दबाईए